इन दिस क्योशन वी वांट तो कैलकुरेट दा एंगल x, y and z तो एक सरकल है जिसमें दो पॉइंट है ए और c जिनसे क्या बलते हैं कि डामेटर सुद्वा करें आपस में इंटरसक्ट करती है लेट से पॉइंट पी पे है न तो हमें क्या वजान है यह जो दो टेंजनसे इनके बीच का एंगल y और z तो सबसे पहले तो अगर हम देखेंगे तो टेंजनस की आती है 90 डिगरी के एंगल पर होती है तो यह एंगल 90 डिगरी है और यह एंगल भी 90 डिगरी है ठीक है अब क्वाड़ी लेटरल में सारे एंगल्स का सम किता होता है 360 डिगरी तो क्या होगा एंगल एक एंगल हमें किवन है 120 डिगरी बाकी की दो टेंजन्ट से तो किता हो जागा 90 डिगरी प्लस 90 डिगरी प्लस एंगल एक्स इन सब का सम किता होता होता है 360 degree, now 90 plus 90 is 180, 180 plus 120 is 300, so 300 plus x is equal to 360, x के वे लिए के जागी 360 minus 300 which is equal to 60 degree, x के वे लिए तो आगी 60 degree, हमने का गरा है जो हमारे quadrilateral था, a, let's say this point is o, तो a, o, c, p में मैंने का गरा angles का सम 63 degree के equal कर दिया, अब हमें पता है कि इस एक straight line पर बने वे angles का सम क्या होता है, 180 degree होता है, तो यह एक straight line पर बने वे angle है, तो 180 degree plus z कितता हो जाएगा, 180 degree, 120 degree plus z is equal to 180 degree, to z क्या क्या है, z is equal to 180 minus 120 which is equal to 60 degree, तो z is equal to 60 degree, now similarly, y और यह 120 degree और y यह क्या है, एक दूसरे के opposite angle से एक की line पर बने वे angle तो यह क्या हो जाएगा, same हो जाएगा, तो y is equal to what, y is equal to 120 degree, so this is the answer for this question, हमने कैसे calculate किया, पहले हमने करा quadratic के सभी angles का सम 63 degree, और दो tangents तो angle किते किते तो 90, 90, तो 90, 90 होगा है, उसके लाबा एक line पर बने वे angle का सम 180 degree, तो z की value मिल गई, और same lines पर बने वे angle क्या थे यह, एक इस side पर बना हुआ, एक इस side पर बना हुआ, तो इनका भी equal होंगे यह, तो y is equal to 120,